असलावलेकूम एबरिवन, मैं परवीन खान आप सबका वेलकम करती हूँ मेरे चैनल में दिल से पूने से आजकी हमारी रेसिपी है तिल और गुड की चिक्की जोकी बनाने में बहुत ही आसान है तो चलिए देखते हैं तिल और गुड की चिक्की बनानी के लिए हमें किन किन चीजों की जरुरत है मैंने लिया है 500 ग्राम सफेद तिल तिल के बराबर equal quantity में मैंने लिया है गुड 500 ग्राम साथी में मैंने लिया है एक टीस्पून इलाइची पाउडर और सबसे पहले मैं तिल को मीडियम फ्लेम पे 10-15 मिनट के लिए भूनूँगी तिल हमारे भूनकर रेडी हो चुके हैं अब इसी कड़ाही में मैंने एड किया है गुड को गुड को हमें लो फ्लेम पर पेगलाना है गुड जब थोड़ा सा पेगल जाए तब मैं उसमें एड कर रही हूँ गी और गुर्व को हमने अच्छे तरह से mix करना है और जब माय मिल्ट मैं उसमें यहाइंड कर국 gide के इत्य गिद्ध को पानी को हमें अच्छे ुम्ता से मिक्स करना है और कुछ देर के बाद इसमें से ज्चागी कलना स्टार्ट होगा देखे इसमें ज्ञाग तयार हो रहा है दिरे दिरे इसमें अच्छी तरह से ज्ञाग जब बन जाए तब हमें लो फ्लेम पर इसे करीब करीब दो या तीन मिनिट तक हमें पकाना है देखे इस तरह से इसका पाक रेडी हो जाएगा हमें ज्यादा देर तक न इलाइची पाउडर को गुड़ के साथ अच्छे तरह से मिक्स कीजिए चलिए गुड़ का पाक हमारा परफेक्टली रेडी हो चुका है और अब मैं इसमें आड़ कर रही हूँ तिल जो हमने भून कर रखे हुए थे तिल और गुड़ के पाउड़ को अच्छे तरह से मिक्स कीजिए चलिए सारी चीज़े अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है चिक्की जिस प्लेट में हमें सेट करना है उसमें पहले हम इस तरह से घी डालकर उसको ग्रीस कर लेंगे अच्छी तरह से ताकि चिक्की जो है वो प्लेट में चिपके नहीं और निकालने में हमें आसानी हो और अब इस प्लेट में हम तील और गुड के मिक्स्चर को निकाल कर ले लेंगे अब इस मिक्स्चर को हमें अच्छी तरह से इवनली स्प्रेड करके लेना है इसकी मोटाई आप अपने चोईस के हिसाब से रखिए पतला मोटा जैसे रखना चाते हैं और अब मैं इसे चापू की मदद से कट करूँगी चिक्की को अब हमें अच्छी तरह ठर्णा होने देना है माशाला देखिए हमारे चिक्की बनकर रेडी हो चुके हैं बहुत ही इजी वे में हैं आप ज़रूर इसे ट्राइ करिए अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए फिर में लेंगे एक अलग रेसिपी के साथ तिल रेन टेक केर और बाबाई